एक ऐसा होटल जिसका काम आज भी आधा अधूरा है और अधूरे रहने की वजह से भूतों ने यहाँ पर अपना कब्जा कर लिया है। तो वह कौन सा होटल है, आइए देखते हैं इस वीडियो में। वैसे तो उत्तर कोरिया अपने अजीबोगरीब कानून और मिसाइलों के परीक्षण की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है, लेकिन इसके साथ ही यहाँ पर कुछ ऐसी चीजें भी हैं जो लोगों को चौंका देती है। इन्हीं में से एक है पिरामिड जैसे आकार और नुकीले सिरों वाली एक गगनचुंबी इमारत जो एक होटल है। इस होटल का नाम है रयुग योंग, लेकिन इसे यू क्यूंग के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर कोरिया की राजधानी प्योंगयांग में 330 मीटर ऊंचे इस होटल में कुल 105 कमरे हैं, लेकिन आज तक कोई भी व्यक्ति इस होटल में रुक नहीं पाया है। बाहर से बेहद ही शानदार लेकिन वीरान सा दिखने वाला इस होटल को श्रापित या भूतहा होटल भी कहा जाता है। इस होटल को 105 बिल्डिंग के नाम से भी जाना जाता है। कुछ साल पहले अमेरिकी मैगजीन स्क्वायर ने इस होटल को मानव इतिहास का सबसे खराब इमारत करार दिया था। इस होटल के निर्माण में बहुत से पैसे खर्च हुए हैं। जापानी मीडिया के मुताबिक उत्तर कोरिया ने इसके निर्माण पर कुल 750 मिलियन डॉलर यानी करीब इकसठ अरब रुपए खर्च किए थे। यह रकम उस समय उत्तर कोरिया की जीडीपी की 20% थी, लेकिन फिर भी यह होटल पूरी तरह से बन नहीं पाया। इस होटल को दुनिया का सबसे ऊंचे होटल के रूप में बनाया जा रहा था, लेकिन अब इसकी एक अलग ही पहचान बन गई है। दुनिया इस होटल को अब धरती का सबसे वीरान इमारत के तौर पर जानने लगी है। इस होटल के निर्माण का कार्य साल उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में शुरू हुआ था। बीबीसी के मुताबिक तब यह उम्मीद जताई गई थी कि यह होटल दो साल में बनकर तैयार हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। कभी इसके बनाने के तरीकों में दिक्कत आई तो कभी इसके निर्माण की चीजों में समस्या आई। इसके बाद साल उन्नीस सौ बिरानवे में आखिरकार इस होटल के कार्य को रोकना पड़ा, क्योंकि उन्नीस सौ बिरानवे में उत्तर कोरिया की जीडीपी बहुत ज्यादा डाउन हो गई थी। कहते हैं कि अगर यह होटल तय की गई समय पर पूरी तरह से बन गया होता तो यह दुनिया का सातवां सबसे ऊंचे इमारत के तौर पर जाना जाता। फिर साल 2008 में इस होटल को बनाने का काम फिर से शुरू किया गया। पहले तो इस विशालकाय होटल के बेसमेंट को बनाने में करीब 11 अरब रुपए खर्च हो गए। फिर इस पूरी इमारत में शीशे का पैनल लगाए गए और बाकी छोटे मोटे काम भी कराए गए। साल 2012 में उत्तर कोरिया प्रशासन ने यह ऐलान किया कि होटल का काम 2012 तक पूरा हो जाएगा, लेकिन यह भी नहीं हो पाया। हकीकत तो यह है कि यह होटल आज भी पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हुआ है और इसका काम आज भी आधा अधूरा रह गया है। तो दोस्तों आज के लिए बस, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।